हलो चलिए तो मैं आपको बताता हूँ कि हमारा जो इंग्ली सब्जेट का जो यूनिट 3 का एक लेशन है जिसका नाम है सरकल्स 3 इस लेशन को हमने विज स्कूल पर बनाते वक्त कौन-खौन से डोमेंट को इंप्लूइट किया है तो बैसिकली इस जो लेशन में दिया गया इस लेशन के जो आपड्रीक्टीव है बच्चो को लाइबरेरी से इंट्र WOW करवाना। उसके बाद में मेलिज सिस्टम से इंट्रongo डूइट करवाना और और देर communication practices करवाना टेलीफॉन से इंट्रड्यूस करवाना तो जब हम इनके objectives के उपर देखते हैं तो इसमें समझ में आता है हमें कि जो lesson है यह जो है language and literacy development पर focus कर रहा है तो हमने इस domain का इस्तेमाल किया है इस साथ इस lesson को बच्चों को सिखाने के लिए हमने multiple जो है activities को include किया है जो के learner centered approach की जो है activities है जिसमें बच्चे खुद involve होकर सीखते हैं self learning का process होता है तो ऐसे activities को हमने include किया है आप definitely in activities को अपने student के हाथ में conduct कीजिए आपको better results मिलेंगे झाल